नमस्कार, मैं advocate_naresh_kudal आपका स्वागत करता हूं अपने YouTube channel Vidhan ka Gyan पर। दोस्तों, हम लोगों में से काफ़ी लोग यह मानते हैं कि जब भी हम कोई प्रॉपर्टी खरीदते हैं तो जैसे ही हम उसकी रजिस्ट्री सब रजिस्ट्रार ऑफिस में करवा लेते हैं, वह प्रॉपर्टी सरकारी दस्तावेजों में हमारे नाम से हो जाती है और सरकारी रिकॉर्ड के अनुसार उसके मालिक हम हो जाते हैं। लेकिन क्या वास्तव में ये सही है? कई बार हम सुनते हैं कि एक व्यक्ति ने किसी प्रॉपर्टी को दो बार बेच दिया, या कोई व्यक्ति किसी प्रॉपर्टी को बेचने के बाद भी उस पर लोन उठा लेता है। अगर रजिस्ट्री करवाते ही सरकारी रिकॉर्ड में हम मालिक के रूप में दर्ज हो जाते हैं तो फिर उसी प्रॉपर्टी को दोबारा कैसे बेचा जा सकता है या फिर उस पर दोबारा लोन कैसे उठाया जा सकता है? आज का हमारा वीडियो इसी बारे में है, जिसमें हम बात करेंगे कि किसी प्रॉपर्टी की रजिस्ट्री करवा लेने के बाद सबसे ज़रूरी आवश्यक कदम हमें कौन सा उठाया जाना होता है। वीडियो में दी गई जानकारी महत्वपूर्ण है, वीडियो को अंत तक ज़रूर देखें और वीडियो की जानकारी अगर पसंद आए तो लाइक भी करें। इसके पहले कि हम वीडियो को शुरू करें, यदि आपने हमारे चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो अभी कर लेवें और साथ ही बेल आइकॉन को भी दबा दें ताकि आने वाले नए वीडियो का कोई भी नोटिफिकेशन आपको समय पर मिलता रहे और आप किसी भी उपयोगी जानकारी को मिस ना करें। सबसे पहली बात तो यह है कि रजिस्ट्री होती क्या है और रजिस्ट्री करवाई जानी अनिवार्य क्यों है। भारतीय रजिस्ट्रेशन एक्ट में यह प्रावधान दिया गया है कि 100 रुपये से ज़्यादा की किसी भी प्रॉपर्टी का यदि कोई ट्रांसफ़र किया जाता है तो ऐसा ट्रांसफ़र लिखित में ही होगा और ऐसे प्रत्येक ट्रांसफ़र का रजिस्ट्रेशन करवाया जाना अनिवार्य होगा। यही कारण है कि हम जब भी कोई प्रॉपर्टी खरीदते या बेचते हैं या किसी अन्य प्रकार से ट्रांसफ़र करते हैं तो उस ट्रांसफ़र डीड की रजिस्ट्री हमें हमारे एरिया के सब रजिस्ट्रार ऑफिस में करवानी पड़ती है। इसका मतलब यह है कि रजिस्ट्री केवल ऑनरशिप के ट्रांसफ़र का डॉक्यूमेंट होता है, स्वामित्व का दस्तावेज रजिस्ट्री को नहीं माना जाता। किसी भी प्रॉपर्टी की रजिस्ट्री हमारे फेवर में करवा लिए जाने के बाद सबसे महत्वपूर्ण कदम होता है उसका नामान्तरण करवाया जाना, यानी mutation या dakhil kharij करवाया जाना। dakhil kharij में दाखिल का मतलब है हमारा नाम रजिस्ट्री के आधार पर उस प्रॉपर्टी के स्वामित्व के सरकारी रिकॉर्ड में दाखिल कर लिया जाता है और पुराने स्वामी यानी जिस व्यक्ति से हमने प्रॉपर्टी को ख़रीदा है उस व्यक्ति का नाम प्रॉपर्टी के स्वामी के रूप में हटा दिया जाता है।
हमारे देश में प्रॉपर्टीज़ मुख्यतः तीन टाइप की होती है: खेती की ज़मीन, आबादी क्षेत्र की प्रॉपर्टी और औद्योगिक क्षेत्र की प्रॉपर्टी। और तीनों के विषय में नामांतरण की प्रक्रिया भी अलग अलग होती है। सबसे पहले बात करते हैं खेती की ज़मीन के बारे में। जब भी हम कोई खेती की ज़मीन खरीदते हैं तो खेती की ज़मीन से संबंधित स्वामित्व के दस्तावेज़ के रूप में सबसे महत्वपूर्ण रिकॉर्ड होता है जमाबंदी। जमाबंदी वह दस्तावेज है जिसमें खेती की ज़मीन की डिटेल होती है और साथ ही उस ज़मीन के मालिक का नाम और उस मालिक का उस कुल ज़मीन में कितना हिस्सा है वह हिस्सा अंकित किया हुआ होता है। हमें जब भी किसी खेती की ज़मीन के मालिक के बारे में पता करना होता है तो हम जमाबंदी की कॉपी निकलवाते हैं और हमें उसके मालिक का पता चल जाता है। और जब भी हम कोई खेती की ज़मीन खरीद लेते हैं तो हमारे लिए ज़रूरी होता है कि रजिस्ट्री की एक कॉपी के साथ अपने उस एरिया के पटवारी को हम एक एप्लीकेशन दे दें ताकि पटवारी हमारे नाम से नामांतरण कर सके। नामांतरण की प्रक्रिया आजकल ऑनलाइन भी होने लगी है, जिसके लिए हम अपने राज्य सरकार की वेबसाइट पर जाकर dakhil kharij के लिए एप्लीकेशन दे सकते हैं। अब मान लीजिए हमने कोई खेती की ज़मीन खरीदी है और उसकी रजिस्ट्री करवाकर उसे भूल गए हैं, और फिर जिस व्यक्ति से हम वह ज़मीन खरीदते हैं वही व्यक्ति उसी ज़मीन को किसी और व्यक्ति को बेच देता है, और जिस व्यक्ति ने वह ज़मीन खरीदी है वह अपनी खरीद की हुई रजिस्ट्री के आधार पर उसका नामांतरण अपने पक्ष में करवा लेता है। या फिर वह व्यक्ति जिससे हमने ज़मीन खरीदी है उसी ज़मीन पर किसी बैंक से लोन उठा लेता है। ऐसी स्थिति में ये तो अलग बात है कि उस व्यक्ति ने अपराध किया है और अपराध के लिए उसे कानून में सज़ा मिलेगी, लेकिन हमारे लिए बिना मतलब कोर्ट के चक्कर लगाने पड़ जाते हैं। इसलिए जब भी आप कोई खेती की ज़मीन खरीदें उसके नामांतरण के लिए तुरंत आवेदन संबंधित पटवारी को दे दें। इसी तरह यदि आबादी क्षेत्र की कोई प्रॉपर्टी हमारे द्वारा खरीद की जाती है या किसी और तरीके से हमें मिलती है तो भी हमारे लिए ज़रूरी होता है कि हम अपने एरिया के संबंधित स्थानीय निकाय में, स्थानीय निकाय का मतलब नगर पालिका, नगर निगम या नगर परिषद से होता है, तो हमें ऐसे स्थानीय निकाय में जो हमारे एरिया से संबंधित है एक एप्लीकेशन और उस ट्रांसफ़र डीड की कॉपी पेश करनी होती है, जिसके आधार पर प्रॉपर्टी टैक्स या हाउस टैक्स के रिकॉर्ड में हमारा नाम मालिक के रूप में दर्ज कर लिया जाता है। और इसी प्रकार यदि प्रॉपर्टी औद्योगिक क्षेत्र से संबंधित है तो इंडस्ट्रियल डेवलपमेंट डिपार्टमेंट के ऑफिस में उस प्रॉपर्टी के नामांतरण के लिए आवेदन करना आवश्यक होता है। अब बात आती है कि कोई प्रॉपर्टी हमने खरीद तो नहीं की, लेकिन वसीयत के द्वारा या उत्तराधिकार विधि के अधीन हमें मिली है, तो ऐसी प्रॉपर्टी के लिए भी नामांतरण की प्रक्रिया सेम होती है, केवल प्रार्थना पत्र के प्रारूप में थोड़ा सा अंतर हो जाता है। इस तरह अपने फेवर में करवाई गई रजिस्ट्री के आधार पर, वसीयत के आधार पर या फिर उत्तराधिकार विधि के अधीन हमें मिली ज़मीन के बारे में प्रार्थना पत्र देकर जब हम अपना नाम सरकारी रिकॉर्ड में मालिक के रूप में दर्ज करवा लेते हैं, असल मायने में उस प्रॉपर्टी के तभी हम असली मालिक होते हैं। वीडियो में दी गई जानकारी अगर पसंद आई हो तो लाइक ज़रूर कर दीजिए और ऐसी ही उपयोगी जानकारियों के लिए बने रहिए हमारे साथ। मिलते हैं अगले वीडियो में।